सामान्य अध्ययन प्रथम प्रश्न पत्र। Chhattisgarhpcs राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2023 11 फरवरी 2024 का हल प्रश्न पत्र। प्रश्न एक, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के महानिदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है? A Neena Singh, B Fatima Wasim, C Shiv Chauhan, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए नीना सिंह। उत्तर व्याख्या सहित राजस्थान कैडर की उन्नीस सौ नवासी बैच की आईपीएस अधिकारी नीना सिंह को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। इस पद पर नियुक्त होने वाली वो पहली महिला अधिकारी हैं। प्रश्न दो, भारत छोड़ो आंदोलन वर्ष कब शुरू किया गया था? ए 1942, बी 1940, सी 1944, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए 1942। उत्तर व्याख्या सहित ब्रिटिश शासन की समाप्ति एवं स्वराज की प्राप्ति के उद्देश्य से 8 अगस्त 1942 को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के बंबई सत्र में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ। गांधी जी ने इसी आंदोलन के दौरान करो या मरो का नारा दिया। भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न तीन, व्यक्तिगत प्रयोज्य आय पीडीआई है A PDI is equal to व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान, B PDI is equal to व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान माइनस गैर कर भुगतान, C PDI is equal to व्यक्तिगत आय माइनस गैर कर भुगतान, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर A PDI is equal to व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान। उत्तर व्याख्या सहित व्यक्तिगत प्रयोज्य आय से आशय उस धन से है जो करों एवं अन्य दायित्वों के भुगतान के बाद रहता है। इसे निम्नवत अभिव्यक्त किया जा सकता है। व्यक्तिगत प्रयोज्य आय इज इक्वल टू व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान। प्रश्न चार, संघ और उसके अधिकार क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भारत 28 राज्यों और 8 संघ शासित प्रदेशों से बना है। दो, भारत राज्यों का एक संघ है जो एक संपूर्ण प्रभुता संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष संसदीय व्यवस्था की सरकार वाला लोकतांत्रिक गणराज्य है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक धारा एक में कहा गया है कि इंडिया जो कि भारत है राज्यों का संघ होगा।
संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि अनुच्छेद एक धारा एक में संघ शब्द का प्रयोग जानबूझकर किया गया है, जिसके दो निहितार्थ हैं। एक, भारतीय संघ इकाइयों के मध्य समझौते का परिणाम नहीं है। दो, घटक इकाइयों को संघ से अलग होने की स्वतंत्रता प्राप्त नहीं है। भारत 28 राज्य एवं 8 संघ शासित प्रदेशों से मिलकर बना है। संविधान की उद्देशिका प्रस्तावना भारत को एक संपूर्ण प्रभुता संपन्न समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में स्थापित करती है। प्रश्न पाँच। इसरो के चंद्रयान तीन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? एक, चंद्रयान तीन एक छोर से दूसरे छोर पर सुरक्षित रूप से उतरने और चंद्रमा के तल पर घूमने के लिए क्षमता का प्रदर्शन करने के लिए चंद्रयान दो का अनुवर्ती था। दो, इसे प्रक्षेपास्त्र एल वी एम थ्री द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल दो। विकल्प सी, एक और दो दोनों। विकल्प डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी, एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित। चंद्रयान तीन, चंद्रयान दो का अनुवर्ती मिशन तथा भारत का तीसरा चंद्र मिशन और चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग का दूसरा प्रयास है। इस महत्वाकांक्षी मिशन को 14 जुलाई 2023 को एलवीएम तीन रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। इस मिशन ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग करके जहाँ इस उपलब्धि को हासिल करने वाला पहला राष्ट्र बना, वहीं दूसरी ओर इसने 140 करोड़ भारतीयों को भी गौरवान्वित किया। उद्देश्य, चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग का प्रदर्शन करना, रोवर को चंद्रमा पर घूमते हुए प्रदर्शित करना और स्वस्थानीय वैज्ञानिक प्रयोगों का संचालन करना। प्रश्न छह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी की स्थापना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? एक, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी का गठन अठारह में हुआ था। दो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी के पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनें। ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर सी, एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित 28 दिसंबर अठारह को बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में आयोजित कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्था इंडियन नेशनल यूनियन के सम्मेलन में अखिल भारतीय कांग्रेस नामक संस्था का गठन किया गया। इसके प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। कांग्रेस के पहले सत्र में सभी भारतीय प्रांतों से कुल बहत्तर प्रतिनिधि शामिल हुए।
प्रश्न सात, स्कर्वी एक बीमारी है। ये किसकी कमी के कारण होती है? A, vitamin B two, B, vitamin A, C, vitamin C, D, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर विकल्प सी, विटामिन सी। उत्तर व्याख्या सहित स्कर्वी विटामिन सी या एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से होने वाला विकार है। ये एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है। प्रश्न आठ, इसरो द्वारा हाल ही में शुरू किए गए एक्सपोसेट एक्सरे पोलारिमीटर सैटेलाइट के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, ये चरम स्थिति में चमकदार खगोलीय एक्सरे स्रोतों की विभिन्न गतियों का अध्ययन करने वाला भारत का पहला समर्पित पोलारिमेट्री मिशन है। दो, अंतरिक्ष यान पृथ्वी की निचली कक्षा में दो वैज्ञानिक पेलोड ले जाएगा। उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर विकल्प सी, एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित एक्सपोसेट या एक्स किरण ध्रुवण मापी उपग्रह इसरो और रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट बेंगलुरु, कर्नाटक के सहयोग से विकसित एक अंतरिक्ष वेधशाला है, जिसे ब्रह्मांडीय एक्सरे बैंड में एक्सरे ध्रुवीकरण का अध्ययन करने के लिए डिजाइन किया गया है। वर्ष 2021 में प्रमोचित नासा में इमेजिंग एक्सरे पोलारिमेट्री एक्सप्लोरर के बाद एक्सरे का उपयोग करने वाला ये विश्व का दूसरा तथा भारत का पहला समर्पित पोलरीमेट्री मिशन है। उपग्रह में दो मुख्य पेलोड पॉलिक्स, एक्स किरण में ध्रुवणमापी उपकरण तथा एक्स एस्पेक्ट एक्स-रे स्पेक्ट्रोस्कोपी और समय मौजूद हैं। एक्सरे में पोलारीमीटर उपकरण पॉलिक्स लगभग 50 प्रदीप्त खगोलीय स्रोतों पिंडों का निरीक्षण करेगा, जबकि एक्स एस्पेक्ट विभिन्न पदार्थों द्वारा उत्पन्न विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का अध्ययन करेगा और ये 1 से 20 केवी बैंड में वर्णक्रमीय रिजोल्यूशन प्रदान करता है। प्रश्न नौ, भारत का संविधान कब लागू हुआ? ए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, बी 26 जनवरी 1950, सी 15 अगस्त 1950, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी 26 जनवरी 1950। प्रश्न 10, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए सही विकल्प चुनें। एक, पानी में बड़ी मात्रा में पोषक तत्वों की उपस्थिति प्लवन मुक्त तैरने वाले शैवाल की अत्यधिक वृद्धि का कारण बनती है, जिसे शैवाल प्रस्फुटन कहते हैं।
दो, शैवाल प्रस्फुटन पानी की गुणवत्ता और मछली मृत्यु दर में गिरावट का कारण बनता है। विकल्प ए, केवल एक कथन सही है। बी, केवल कथन दो सही है। सी, कथन एक और दो दोनों सही नहीं है। डी, कथन एक और दो दोनों सही हैं। सही उत्तर विकल्प डी, कथन एक और दो दोनों सही हैं। उत्तर व्याख्या सहित। शैवाल प्रस्फुटन को जल निकायों में शैवाल की तीव्र वृद्धि या संचय के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जिसे पानी में मलिनीकरण से पहचाना जा सकता है। ये परिघटना मुख्य रूप से पानी में फास्फोरस और नाइट्रोजन जैसे पोषक तत्वों की अधिकता और बढ़ते तापमान के कारण होता है। शैवाल प्रस्फुटन से पानी में ऑक्सीजन का स्तर कम हो जाता है, जिससे जलीय जंतुओं का जीवित रहना दुष्कर हो जाता है। प्रश्न ग्यारह। अर्थशास्त्र में 2023 स्वेरिजेस रिक्सबैंक पुरस्कार नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? A Abhijit Banerjee, B Claudia Goldin, C Esther Duflo, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी क्लाउडिया गोल्डिन। उत्तर व्याख्या सहित। Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार स्वेरिजेस रिक्सबैंक पुरस्कार हार्वर्ड विश्वविद्यालय की श्रम अर्थशास्त्री क्लाउडिया गोल्डिन को प्रदान किया गया है। उनके ये पुरस्कार महिला श्रम बाजार परिणामों पर कार्य करने के लिए प्रदान किया गया है। प्रश्न बारह। प्रायद्वीपीय पठार के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, नदी के मैदानों से 150 मीटर की ऊंचाई से 600 से 900 मीटर की ऊंचाई तक उठने वाला अनियमित त्रिभुज प्रायद्वीपीय पठार के रूप में जाना जाता है। दो, उत्तर पश्चिम में दिल्ली पर्वतमाला पूर्व में राजमहल की पहाड़ियां, पश्चिम में गिर पर्वतमाला और दक्षिण में कार्डमम पहाड़ियां प्रायद्वीपीय पठार की बाहरी सीमा बनाती हैं। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर सी, एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित भारत का प्रायद्वीपीय पठार नदी के मैदानों से 150 मीटर की ऊंचाई से 600 से 900 मीटर की औसत ऊंचाई वाला एक अनियमित त्रिभुजाकार आकृति वाला भूखंड है। इसका विस्तार उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वतमाला व दिल्ली पूर्व में राजमहल पहाड़ियां, पश्चिम में गिर पहाड़ियां, दक्षिण में इलायची कार्डमम पहाड़ियां तथा उत्तर पूर्व में शिलोंग एवं कार्बी एंगलोंग पठार तक हैं। प्रश्न तेरह।
निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर वास्तुकला की वेसर शैली का उदाहरण है? ए होयसलेश्वर मंदिर, बी कंदारिया महादेव मंदिर, सी श्री राम मंदिर अयोध्या, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए होयसलेश्वर मंदिर। उत्तर व्याख्या सहित। बेलूर, हलेबिडु तथा सोमनाथपुरा के होयसल मंदिर मंदिर निर्माण की मिश्रित शैली वेसर के उदाहरण हैं। होयसल मंदिर बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान बनाए गए थे, जो होयसल साम्राज्य की अद्वितीय वास्तुकला और कलात्मक प्रतिभा को प्रदर्शित करते हैं। होयसल मंदिरों के पवित्र समूह को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में अंकित किया गया है। प्रश्न चौदह, अग्रलिखित में से कौन सा आधुनिक भारतीय इतिहास में घटनाओं के सही कालानुक्रमिक क्रम को इंगित करता है? पृष्ठ संख्या 132। विकल्प ए, मॉर्ले मिंटो सुधार, गांधी इरविन समझौता, अगस्त प्रस्ताव, जलियांवाला बाग त्रासदी। बी, अगस्त प्रस्ताव, मॉर्ले मिंटो सुधार, जलियांवाला बाग त्रासदी, गांधी इरविन समझौता। सी, मोर्ले मिंटो सुधार, जलियांवाला बाग त्रासदी, गांधी इरविन समझौता, अगस्त प्रस्ताव। डी, जलियांवाला बाग त्रासदी, गांधी इरविन समझौता, अगस्त प्रस्ताव, मोर्ले मिंटो सुधार। सही उत्तर विकल्प सी, मोर्ले मिंटो सुधार, जलियांवाला बाग त्रासदी, गांधी इरविन समझौता, अगस्त प्रस्ताव। उत्तर व्याख्या सहित। अधिनियम मॉर्ले मिंटो सुधार वर्ष 1909, अधिनियम जलियांवाला बाग त्रासदी वर्ष 13 अप्रैल 1919, अधिनियम गांधी इरविन समझौता वर्ष 5 मार्च 1931, अधिनियम अगस्त प्रस्ताव वर्ष अगस्त 1940। प्रश्न 15, मध्य भारत की मीनारों के बारे में निम्नलिखित पर विचार करें। एक, तेरहवीं शताब्दी में निर्मित कुतुब मीनार 180 फीट ऊंची पतली मीनार है जो पांच मंजिलों में विभाजित है। दो, पंद्रहवीं शताब्दी में निर्मित चांद मीनार 210 फीट ऊंची एक पतली मीनार है जो चार मंजिलों में विभाजित है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी, केवल दो। उत्तर व्याख्या सहित। कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में प्रारंभ किया गया था। ऐबक के उत्तराधिकारी इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार का निर्माण पूर्ण कराया। तेरह सौ अड़सठ में इसका जीर्णोद्धार मोहम्मद बिन तुगलक 1325 से तेरह सौ इक्यावन और फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी द्वारा कराया गया। ये पांच मंजिला इमारत है जिसकी ऊंचाई तिहत्तर मीटर दो सौ उनतालीस दशमलव पांच फीट है।
चाँद मीनार या चंद्रमा की मीनार महाराष्ट्र राज्य में दौलताबाद देवगिरी किला परिसर के पास स्थित एक मध्ययुगीन मीनार है। इसका निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी में अलाउद्दीन बहमनी ने करवाया था। ये मीनार 210 फीट ऊँची तथा चार मंजिलों में विभाजित है। प्रश्न 16 भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद वार्षिक वित्तीय विवरण से संबंधित है? ए, अनुच्छेद बहत्तर, बी, अनुच्छेद अठासी, सी, अनुच्छेद 112, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी, अनुच्छेद 112। उत्तर व्याख्या सहित भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में भारत के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में निर्दिष्ट किया गया है। ये भारतीय गणराज्य का वार्षिक बजट होता है, जिसमें एक वित्तीय वर्ष के लिए सरकार का राजस्व और व्यय शामिल होता है। इसे प्रत्येक वर्ष फरवरी के पहले कार्य दिवस को भारत के वित्त मंत्री द्वारा संसद में पेश किया जाता है। प्रश्न सत्रह, रॉलेट सत्याग्रह के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, रॉलेट सत्याग्रह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला अखिल भारतीय संघर्ष साबित हुआ, हालाँकि यह काफी हद तक शहरों तक ही सीमित था। दो, रॉलेट एक्ट ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया और पुलिस की शक्तियों को मजबूत किया। नीचे दिए गए सही विकल्प का चयन करें। ए, कथन एक और दो दोनों सही हैं। बी, केवल कथन एक सही है। सी, केवल कथन दो सही है। डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर विकल्प ए, कथन एक और दो दोनों सही हैं। उत्तर व्याख्या सहित 1919 का रॉलेट एक्ट अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में सेडिशन कमेटी की सिफारिशों के आधार पर पारित किया गया था। इस अधिनियम में सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को दबाने के लिए अधिकार प्राप्त करने के साथ साथ दो वर्ष तक बिना किसी मुकदमे के राजनीतिक कैदियों को हिरासत में रखने की अनुमति प्रदान की। महात्मा गांधी द्वारा इस प्रकार के दमनकारी तथा अन्यायपूर्ण कानूनों के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1919 को प्रारंभ किया गया, जिसे रॉलेट सत्याग्रह कहा जाता है। इस सत्याग्रह ने लाखों भारतीयों को क्षेत्र, धर्म, जाति और वर्ग के विभाजन से परे एकजुट कर दिया तथा भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक प्रमुख मील का पत्थर साबित हुआ। प्रश्न 18, भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। ए, प्रायोगिक विधियाँ जो पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश की ऑटोसेकंड कंपन उत्पन्न करती है। बी, उलझे हुए फोटोन के साथ प्रयोग बेल असमानताओं का उल्लंघन स्थापित करना और क्वांटम सूचना विज्ञान का नेतृत्व करना।
सी, पृथ्वी की जलवायु का भौतिक मॉडलिंग, परिवर्तनशीलता की मात्रा निर्धारित करना और भूमंडल तापन की विश्वसनीय भविष्यवाणी करना। डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए, प्रायोगिक विधियाँ जो पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश की ऑटोसेकंड कंपन उत्पन्न करती हैं। उत्तर व्याख्या सहित। भौतिकी के लिए वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार तीन प्रतिष्ठित वैज्ञानिकों यथा पियरे एगोस्टिनी, फेरेंक क्रॉस्च तथा एनी एल हुइलियर को प्रदान किया गया था। इन तीनों वैज्ञानिकों को ये पुरस्कार उनके अनूठे प्रयोगों के लिए दिया गया है, जो मानवता को परमाणुओं और अणुओं के भीतर इलेक्ट्रॉनों की जाँच करने के लिए शक्तिशाली उपकरण प्रदान करते हैं। प्रायोगिक भौतिकी के क्षेत्र में उनके अभूतपूर्व कार्य ने एटो सेकेंड पल्स के विकास को जन्म दिया, जिससे वैज्ञानिकों को पदार्थ के भीतर इलेक्ट्रॉनों की तीव्र गतिशीलता का सीधे निरीक्षण और अध्ययन करने में मदद मिली है। प्रश्न 19 संगीत श्रेणी में किस भारतीय शहर को यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में जोड़ा गया है? A Kozhikode, B Udupi, C Gwalior, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी ग्वालियर। उत्तर व्याख्या सहित। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को द्वारा 31 अक्टूबर को विश्व शहर दिवस के अवसर पर की गई घोषणा के अनुसार क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क यूसीसीएन में विश्व के 55 नए शहर शामिल किए गए हैं। इसमें भारत के मध्य प्रदेश के ग्वालियर तथा केरल के कोझिकोड को क्रमशः संगीत तथा साहित्य श्रेणी में शामिल किया गया है। प्रश्न 20 कैबिनेट सचिवालय के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, कैबिनेट सचिवालय प्रत्यक्षतः भारत के उपराष्ट्रपति के अधीन कार्य करता है। दो, सचिवालय का प्रशासनिक प्रमुख कैबिनेट सचिव है, जो लोक सेवा मंडल का पदेन अध्यक्ष भी होता है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी, केवल दो। उत्तर व्याख्या सहित। कैबिनेट सचिवालय सीधे प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है। सचिवालय का प्रशासनिक प्रमुख कैबिनेट सचिव होता है, जो सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष भी होता है। प्रश्न 21 धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? A sodium carbonate, B sodium bisulphite, C sodium bicarbonate, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए सोडियम कार्बोनेट।
प्रश्न 22 लक्षद्वीप द्वीप समूह के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, द्वीपों का ये समूह छोटे मूँगा द्वीपों से बना है। दो, पहले इन्हें लोकाडिव, मिनिकॉय और अमिनदेव के नाम से जाना जाता था। तीन, तमिलनाडु के कोरोमंडल तट के निकट स्थित द्वीप समूह। उक्त में से कौन सा कथन सही है? ए, केवल एक, बी, केवल एक और दो, सी, केवल तीन, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी, केवल एक और दो। उत्तर व्याख्या सहित। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप एक द्वीप समूह है, जिसमें 32 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल के साथ 36 द्वीप हैं। ये द्वीप 8 डिग्री उत्तर और 12 डिग्री उत्तर अक्षांश के बीच फैले लक्षद्वीप सागर में स्थित हैं तथा मूँगा चट्टानों से निर्मित हैं। इस द्वीप समूह का सबसे उत्तरी द्वीप अमीन दीवी, जबकि मिनिकॉय द्वीप सबसे बड़ा द्वीप सबसे दक्षिणी है। आठ डिग्री चैनल, आठ डिग्री उत्तरी अक्षांश मिनिकॉय और मालदीव द्वीपों को अलग करता है, जबकि नौ डिग्री चैनल, नौ डिग्री उत्तरी अक्षांश मिनिकॉय द्वीप को मुख्य लक्षद्वीप द्वीप समूह से अलग करता है। प्रश्न तेईस। शासक राजवंश संगमा, सालुव, तुलुव किससे संबंधित थे? A Warangal, B Kashmir, C Vijayanagar, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी विजयनगर। उत्तर व्याख्या सहित प्रसिद्ध राजवंश यथा संगम, सालुव, तुलुव तथा अराविदु राजवंश विजयनगर साम्राज्य से संबंधित हैं। इन सभी राजवंशों ने विजयनगर पर 1336 ईस्वी से 1650 ईस्वी तक शासन किया। विजयनगर की स्थापना 1336 ईस्वी में संगम राजवंश के हरिहर व बुक्का ने की थी। प्रश्न 24 जैना दर्शन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, जैन दर्शन दो मुख्य सिद्धांतों के इर्द गिर्द घूमता है, अर्थात अनेकांतवाद और स्यादवाद। दो, अनेकांतवाद के अनुसार प्रत्येक प्राणी में कई गुण होते हैं। वो स्थायी गुण जो किसी वस्तु की प्रकृति या निर्माण करता है, गुण कहलाता है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो, दोनों, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी, एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित जैन दर्शन के दो प्रमुख सिद्धांत अनेकांतवाद तथा स्यादवाद हैं। अनेकांतवाद के अनुसार वस्तु के अनेक गुणधर्म होते हैं। वस्तु की पर्यायें बदलती रहती हैं। इसका तात्पर्य है कि पदार्थ उत्पन्न और विनष्ट होता रहता है, परिवर्तनशील, आकस्मिक और अनित्य है। अतः पदार्थ या द्रव्य का लक्षण बनना, बिगड़ना और फिर बन जाना, यही अनेकांतवाद का सार है।
महावीर का स्यादवाद का सिद्धांत ज्ञान को सापेक्ष मानता है, अर्थात हमारे पास जो ज्ञान है वो निरपेक्ष न होकर सापेक्ष है। अतः हमें ईमानदारी से इसे स्वीकार करते हुए अपने ज्ञान के असीमित और अप्रश्नीय होने के निरर्थक दावों से बचना चाहिए। प्रश्न 25 निम्नलिखित में से कौन सी स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? ए. भाखड़ा नांगल परियोजना, बी. दामोदर घाटी परियोजना, सी. हीराकुंड बहुउद्देश्य परियोजना, डी. उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी. दामोदर घाटी परियोजना। प्रश्न 26 काटकर जलाने वाली कृषि जिसे आमतौर पर झूम कृषि कहा जाता है। ए. भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में प्रचलित है। बी. भारत के उत्तर पश्चिमी राज्य में प्रचलित है। सी. भारत के पश्चिमी तट में प्रचलित है। डी. उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए. भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में प्रचलित है। उत्तर व्याख्या सहित स्थानांतरित कृषि या झूम कृषि, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, आदिम कृषि का प्रकार है, जिसके अंतर्गत वनस्पतियों को काटकर तथा जलाकर भूमि को साफ किया जाता है। तत्पश्चात साफ की गई भूमि पर पुराने उपकरणों के माध्यम से कृषि की जाती है। जब तक मिट्टी में उर्वरता रहती है, तब तक इस भूमि पर खेती की जाती है। ये मुख्यतः भारत में उसके उत्तर पूर्वी राज्यों में प्रचलित है तथा इसे भारत के विभिन्न राज्यों, क्षेत्रों तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है। प्रश्न 27 निम्नलिखित में से किस हार्मोन का प्रयोग गलत तरीके से जानवरों में दुग्ध उत्पादन बढ़ाने और सब्जियों जैसे कद्दू, तरबूज आदि का आकार बढ़ाने के लिए किया जाता है? A Humulin, B oxytocin, C thyroxine, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी ऑक्सीटोसिन। उत्तर व्याख्या सहित ऑक्सीटोसिन एक महत्वपूर्ण हार्मोन है जिसका उपयोग प्रसव को प्रेरित करने और प्रसवोत्तर रक्तस्राव को रोकने के लिए किया जाता है। ये प्रसव के दौरान गर्भाशय के संकुचन का कारण बनता है और नई माताओं को स्तनपान कराने में भी मदद करता है। डेयरी और पोल्ट्री क्षेत्र में इसका व्यापक दुरुपयोग दुग्ध उत्पादन बढ़ाने तथा सब्जियों जैसे कद्दू, लौकी, तरबूज आदि का आकार बढ़ाने के लिए किया जाता है। प्रश्न 28 एयर इंडिया के माइक्रोसॉफ्ट की एजुर ओपन एआई सेवा द्वारा शक्ति प्राप्त जनरेटिव एआई आभासी एजेंट का क्या नाम है? A Maharaja, B Vistara, C Siri, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए महाराजा। उत्तर व्याख्या सहित Air India generative AI virtual agent को सफलतापूर्वक तैनात करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइन बन गई है महाराजा। महाराजा नाम का ये एजेंट माइक्रोसॉफ्ट की एज्यूरे ओपन एआई सेवा द्वारा संचालित है।
एयर इंडिया के अनुसार महाराजा ने पाँच लाख से अधिक ग्राहकों के प्रश्नों का उत्तर दिया है और वर्तमान में चार भाषाओं, हिंदी, अंग्रेज़ी, फ्रेंच और जर्मन में प्रतिदिन 6000 से अधिक प्रश्नों पर प्रतिक्रिया देता है। पृष्ठ संख्या 133। देवप्रयाग अलकनंदा और किस नदी के संगम पर स्थित है? A Bhagirathi, B Mandakini, C Nandakini, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए भागीरथी। उत्तर व्याख्या सहित देवप्रयाग गंगा नदी उत्तराखंड राज्य के गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से निकलती है। यहाँ ये भागीरथी के नाम से जानी जाती है। अलकनंदा नदी सतोपथ हिमनद से निकलती है। देवप्रयाग नामक स्थान पर भागीरथी अलकनंदा से मिलती है तथा गंगा कहलाती है। विष्णुप्रयाग, जोशीमठ या विष्णुप्रयाग धौली गंगा तथा अलकनंदा नदी का संगम बिंदु स्थल है। कर्णप्रयाग अलकनंदा की सहायक नदी पिंडार जो पिंडर हिमनद से निकलती है, कर्णप्रयाग नामक स्थान पर अलकनंदा से मिलती है। रुद्रप्रयाग रुद्रप्रयाग अलकनंदा तथा मंदाकिनी नदी का संगम स्थल है। प्रश्न तीस। नाम मात्र जीडीपी है। ए, जीडीपी का मूल्यांकन विनिमय दर पर किया जाता है। बी, जीडीपी का मूल्यांकन मौजूदा बाज़ार कीमतों पर किया जाता है। सी, जीडीपी का मूल्यांकन स्थिर बाज़ार मूल्यों पर किया जाता है। डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी, जीडीपी का मूल्यांकन मौजूदा बाज़ार कीमतों पर किया जाता है। उत्तर व्याख्या सहित, सकल घरेलू उत्पाद से आशय किसी निश्चित समय पर किसी राष्ट्र की भौगोलिक सीमाओं के भीतर कुल उत्पादित वस्तुओं व सेवाओं के मौद्रिक मूल्य से है। ये दो प्रकार का होता है। नाममात्र सकल घरेलू उत्पाद, नाममात्र जीडीपी चालू वर्ष की कीमतों पर मूल्यांकित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के चालू वर्ष के उत्पादन को संदर्भित करता है। अर्थात इसका मूल्यांकन वर्तमान बाज़ार कीमतों पर किया जाता है। वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद वास्तविक जीडीपी का तात्पर्य चालू वर्ष में आधार वर्ष की कीमतों पर मूल्यांकित वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन से है। प्रश्न इकतीस। मध्ययुगीन भारत के संदर्भ में S A R A I S शब्द का अर्थ है ए, धार्मिक स्थानों को दी गई भूमि जो कर मुक्त थी, बी, किसानों पर लगाए गए कर का प्रकार, सी, एक स्थान जिसका उद्देश्य भारतीय और विदेशी यात्रियों, तीर्थयात्रियों, व्यापारियों आदि को अस्थायी आवास प्रदान करना है, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी, एक स्थान जिसका उद्देश्य भारतीय और विदेशी यात्रियों, तीर्थयात्रियों, व्यापारियों आदि को अस्थायी आवास प्रदान करना है। प्रश्न बत्तीस, भारत के उपराष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, वो राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष है। दो, वो संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से बने एक निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा चुना जाता है।
उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी, एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत भारत के उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। भारत के संविधान के अनुच्छेद छियासठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचन मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है, जिसमें दोनों सदस्यों यथा राज्यसभा तथा लोकसभा के निर्वाचित तथा मनोनीत सदस्य सम्मिलित होते हैं। प्रश्न संख्या तैंतीस। पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ? ए सत्रह सौ पैंसठ, बी सत्रह सौ नवासी, सी सत्रह सौ इकसठ, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी सत्रह सौ इकसठ। उत्तर व्याख्या सहित पानीपत का तीसरा युद्ध 1761 में अफगान आक्रमणकारी अहमद शाह अब्दाली और पुणे के सदाशिवराय भाऊ पेशवा के तहत मराठों के मध्य हुआ था। इस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने सदाशिवराय भाऊ को पराजित किया था। ये पराजय इतिहास में मराठों की सबसे बुरी पराजय थी। प्रश्न चौंतीस, निम्नलिखित में से कौन सी नास्तिक विचारधारा है? ए, सांख्य, बी, योग, सी, न्याय, डी, बौद्ध। सही उत्तर डी, बौद्ध। उत्तर व्याख्या सहित। नास्तिक दर्शन भारतीय दर्शन परंपरा में उन दर्शनों को कहा जाता है जो वेदों को नहीं मानते थे। नास्तिक मत में बौद्ध, जैन तथा चार्वाक प्रमुख हैं। इसे भौतिकवादी दर्शन भी कहते हैं। प्रतीत्य समुत्पाद कार्य कारण सिद्धांत बौद्ध दर्शन का आत्मतत्व होने के कारण ये ईश्वर की सत्ता पर विश्वास नहीं करता है। प्रश्न 35 भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? ए 2001 से 2006, बी 2007 से 2012, सी 2012 से 2017, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी 2012 से 2017। उत्तर व्याख्या सहित बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि 2012 से 2017 थी। इस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य तेज, स्थायी और अधिक समावेशी विकास प्राप्त करना था। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य आठ दशमलव शून्य प्रतिशत की औसत आर्थिक विकास दर प्राप्त करना था। प्रश्न 36 गरबा नृत्य जिसे यूनेस्को की मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया गया है, ये किस राज्य से संबंधित है? A Karnataka, B Punjab, C Gujarat, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी गुजरात। प्रश्न सैंतीस हिमालय की सबसे बाहरी श्रृंखला को क्या कहा जाता है? A Shivalik, B Kumaon Himalaya, C Kashmir Himalaya, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर ए शिवालिक।
उत्तर व्याख्या सहित। हिमालय की सबसे बाहरी दक्षिणतम श्रृंखला, जो सबसे नवीनतम भी है, को शिवालिक के नाम से जाना जाता है। इसका विस्तार पाकिस्तान के पोटवार बेसिन से असम के दिहांग तक है। शिवालिक की ऊंचाई हिमालय की अन्य श्रेणियों की तुलना में कम है। शिवालिक तथा लघु हिमालय के मध्य कई समतल संरचनात्मक घाटियाँ पाई जाती हैं। पश्चिम तथा पूर्व में क्रमशः दून तथा द्वार कहते हैं, जैसे देहरादून। प्रश्न अड़तीस। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए सही विकल्पों पर विचार करें। एक, पृथ्वी की सतह पराबैंगनी विकिरणों के रूप में ऊष्मा को पुनः उत्सर्जित करती है। दो, बादल और गैसें आने वाले सौर विकिरण का लगभग एक चौथाई को प्रतिबिंबित करते हैं। ए, केवल कथन एक सही है। बी, केवल कथन दो सही है। सी, कथन एक और दो दोनों सही नहीं है। डी, कथन एक और दो दोनों सही हैं। सही उत्तर सी, कथन एक और दो दोनों सही नहीं है। उत्तर व्याख्या सहित। पृथ्वी को लघु तरंगों के रूप में सूर्य का प्रकाश प्राप्त होता है, जो इसकी सतह को गर्म रखता है। परिणाम स्वरूप पृथ्वी एक विकिरण पिंड बन जाती है और लंबी तरंगों के रूप में वायुमंडल में ऊर्जा उत्सर्जित करती है। ये ऊर्जा नीचे से वायुमंडल को गर्म करती है। इस प्रक्रिया को स्थलीय विकिरण कहा जाता है। सूर्य तप की लगभग 35 इकाइयाँ पृथ्वी की सतह तक पहुँचने से पहले ही वापस अंतरिक्ष में परावर्तित हो जाती हैं। इनमें से 27 इकाइयाँ बादलों के ऊपर से परावर्तित होती हैं। प्रश्न उनतालीस। बौद्ध दर्शन के विशेषता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, बौद्ध दर्शन का बीज गौतम बुद्ध की शिक्षाओं में ही मिलता है। दो, बुद्ध ने हमेशा दार्शनिक समस्याओं में उलझने के बजाय मानवीय कष्टों से मुक्ति के लिए नैतिक जीवन जीने पर ज़ोर दिया। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? ए, केवल एक, बी, केवल दो, सी, एक और दो दोनों, डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी, एक और दो दोनों। उत्तर व्याख्या सहित। बौद्ध दर्शन का बीज बुद्ध की शिक्षाओं में मिलता है। बौद्ध दर्शन में दार्शनिक समस्याओं में उलझने के बजाय चार आर्य सत्य के माध्यम से दुख को समझने एवं उसके कारणों को जानने तथा अष्टांगिक मार्ग के माध्यम से दुख के समाधान तथा नैतिक जीवन जीने पर बल दिया गया है। प्रश्न चालीस। भारतीय रेगिस्तान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए, भारतीय रेगिस्तान अरावली पहाड़ियों के पश्चिम किनारे पर स्थित है। बी, इस क्षेत्र में प्रतिवर्ष 150 मिलीमीटर से बहुत कम वर्षा होती है। सी, लूनी इस क्षेत्र की एकमात्र बड़ी नदी है। डी, उक्त सभी। सही उत्तर डी, उक्त सभी। उत्तर व्याख्या सहित। थार रेगिस्तान का एक शुष्क क्षेत्र है जो दो लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है।
ये भारत और पाकिस्तान की सीमा के साथ एक प्राकृतिक सीमा बनाता है। राजस्थान में अरावली पर्वतमाला के पश्चिम में अवस्थित गर्म व उष्ण मरुस्थल थार का अधिकांश भाग राजस्थान में अवस्थित है, जबकि कुछ भाग पंजाब, हरियाणा तथा गुजरात प्रांत में विस्तृत हैं। इस क्षेत्र में वार्षिक औसत वर्षा बहुत कम है, जो पश्चिम में 100 मिलीमीटर से लेकर पूर्व में 500 मिलीमीटर तक है। लूनी इस क्षेत्र की एक प्रमुख नदी है। प्रश्न इकतालीस, ग्रेफाइट और हीरा मूलतः किस परमाणुओं से बने हैं? A silica, B carbon, C nitrogen, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी कार्बन। प्रश्न बयालीस, फातिमा बीवी जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो भारत की पहली महिला हैं। ए माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली, बी सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश, सी प्रथम महिला मुख्यमंत्री, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर बी सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश। उत्तर व्याख्या सहित। फातिमा बीबी उन्नीस सौ नवासी में माननीय सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने वाली पहली महिला थी। उन्नीस सौ बयानवे में सर्वोच्च न्यायालय से सेवानिवृत्त होने के पश्चात उन्हें उन्नीस सौ सत्तानवे में तमिलनाडु के राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था। प्रश्न तिरालीस, जहरीली गैसों को खत्म करने के लिए उत्प्रेरक रूपांतरणों में निम्नलिखित में से किस धातु का उपयोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है? A sodium, B thorium, C rhodium, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी रोडियम। प्रश्न चवालीस, माजुली विश्व का सबसे बड़ा आबाद नदी द्वीप है, जिसका निर्माण किसके द्वारा हुआ है? ए गंगा नदी, बी नर्मदा नदी, सी ब्रह्मपुत्र नदी, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी ब्रह्मपुत्र नदी। उत्तर व्याख्या सहित माजुली भारत के पूर्वोत्तर राज्य असम में ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित एक नदी द्वीप है। इसे दुनिया के सबसे बड़े नदी द्वीप के रूप में मान्यता प्राप्त है। प्रश्न 45, जमीन से वायुमंडल के शीर्ष तक हवा के एक स्तंभ में ओजोन की मोटाई को किसके रूप में मापा जाता है? ए ओजोन इकाई, B Thomson unit, C Dobson इकाइयां, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी डॉब्सन इकाइयां। प्रश्न 46, जापान ओपन 2023 पुरुष एकल का खिताब किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने जीता है? A Kenta Nishimoto, B Jonathan Christie, C Viktor Axelsen, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी विक्टर एक्सेल्सन।
उत्तर व्याख्या सहित डेनमार्क, डेनिश के वर्ल्ड नंबर एक विक्टर एक्सेलसेन ने फाइनल में इंडोनेशिया के जोनाटन क्रिस्टी को हराकर जापान ओपन 2023 बैडमिंटन प्रतियोगिता के पुरुष एकल में विजय प्राप्त की। वहीं इस प्रतियोगिता के महिला एकल का खिताब दुनिया की दूसरे नंबर की खिलाड़ी दक्षिण कोरिया की एन से यंग ने चीन की हे बिंग जियाओ को हराकर जीता। प्रश्न सैतालीस, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में सरकार का मुख्य विधिक सलाहकार और इसका प्राथमिक अधिवक्ता कौन है? ए, भारत के महान्यायाभिकर्ता। बी, भारत के मुख्य न्यायाधीश। सी, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। उत्तर व्याख्या सहित भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के पद का सृजन किया गया है। भारत का महान्यायवादी संघ की कार्यपालिका का प्रमुख अंग एवं देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है तथा ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। महान्यायवादी को वे सभी अधिकार व भत्ते प्राप्त होते हैं जो संसद सदस्य को प्रदान किए जाते हैं। पृष्ठ संख्या 134। प्रश्न 48, निम्नलिखित में से किसने कहा भारत भारतीयों के लिए है? A Sardar Vallabh Bhai Patel, B Swami Vivekananda, C Dayanand Saraswati, D उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर सी दयानंद सरस्वती। उत्तर व्याख्या सहित स्वामी दयानंद सरस्वती एक भारतीय दार्शनिक, समाज सुधारक तथा राष्ट्रवादी महात्मा थे। इन्होंने 1875 में आर्य समाज की स्थापना बॉम्बे में की थी, जो एक वैदिक धर्म सुधार आंदोलन था। स्वामी दयानंद सरस्वती ऐसे पहले राष्ट्रवादी नेता थे जिन्होंने वर्ष 1876 में भारत भारतीयों के लिए के रूप में स्वराज का आह्वान किया था। प्रश्न उनचास, राष्ट्रीय आय एन आई है। विकल्प A N I is equal to मूल मूल्य पर एन एन पी माइनस अप्रत्यक्ष कर minus subsidy. B N I is equal to बाजार मूल्य पर एन एन पी माइनस अप्रत्यक्ष कर minus subsidy. C N I is equal to बाजार मूल्य पर एन एन पी माइनस प्रत्यक्ष कर माइनस सब्सिडी। डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर B N I is equal to बाजार मूल्य पर एन एन पी माइनस अप्रत्यक्ष कर माइनस सब्सिडी। प्रश्न पचास, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए सही विकल्प चुनें।
एक, प्लास्टिक कचरे से प्राप्त ईंधन की ऑक्टेन रेटिंग कम होती है। दो, ऑक्टेन संख्या जितनी कम होगी, विस्फोट के बिना संपीड़न झेलने की ईंधन की क्षमता उतनी ही अधिक होगी। ए, केवल कथन एक सही है। बी, केवल कथन दो सही है। सी, कथन एक और दो दोनों सही नहीं है। डी, कथन एक और दो दोनों सही हैं। सही उत्तर विकल्प सी, कथन एक और दो दोनों सही नहीं है। उत्तर व्याख्या सहित। ऑक्टेन संख्या इंजन में ईंधन के विस्फोट या नॉर्किंग या पूर्व प्रज्वलन के विरुद्ध गैसोलीन या पेट्रोल के प्रतिरोध की माप है। इसे आइसो ऑक्टेन और एन हेप्टेन के मिश्रण के सापेक्ष मापा जाता है। इस मिश्रण में आइसो ऑक्टेन में ऑक्टेन की संख्या 100 होती है और एन हेप्टेन में ऑक्टेन की संख्या शून्य होती है। प्लास्टिक कचरे से उच्च ऑक्टेन ईंधन का उत्पादन किया जाता है। इसे हरित ईंधन कहा जाता है क्योंकि ये सीसा रहित होता है। ऑक्टेन इस बात का माप है कि ईंधन प्रज्वलित होने से पहले कितना संपीड़न झेल सकता है। अर्थात ऑक्टेन रेटिंग जितनी अधिक होगी, उतनी ही कम संभावना होगी कि ईंधन उच्च दबाव पर पूर्व प्रज्वलित होगा और आपके इंजन को नुकसान पहुंचाएगा। इसलिए उच्च संपीड़न इंजन वाली प्रदर्शन कारों को उच्च ऑक्टेन प्रीमियम ईंधन की आवश्यकता होती है। प्रश्न इक्यावन। सन 1937 के चुनाव के पश्चात मध्य प्रांत एवं बरार के विधानसभा के प्रथम मंत्रिमंडल में पंडित रविशंकर शुक्ल किस पद पर थे? ए, प्रधानमंत्री, बी, मुख्यमंत्री, सी, जन कार्य मंत्री, डी, शिक्षा मंत्री। सही उत्तर डी, शिक्षा मंत्री। प्रश्न बावन, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प को चुनिए। कथन एक, वर्तमान में प्रदेश के सभी सिंचाई स्रोतों से लगभग उनचास प्रतिशत से अधिक क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। कथन दो, शाकंभरी योजना लघु सीमांत कृषकों को सिंचाई कूप एवं पंप स्थापना हेतु सहयोग करती है। कथन तीन, प्रमाणित बीज का उपयोग कृषि उत्पादन एवं उत्पादकता वृद्धि का प्रमुख आधार है। ए, कथन एक, दो एवं तीन सभी सही हैं। बी, कथन एक, दो एवं तीन सभी गलत हैं। सी, केवल कथन एक एवं तीन सही है। डी, केवल कथन एक गलत है। सही उत्तर डी, केवल कथन एक गलत है। उत्तर व्याख्या सहित। छत्तीसगढ़ एक कृषि प्रधान राज्य है तथा वर्तमान में प्रदेश के सभी सिंचाई स्रोतों से लगभग 36 प्रतिशत क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। राज्य में सिंचाई के स्रोतों में नहर सबसे मुख्य स्रोत है। राज्य के कृषि क्षेत्र का बावन प्रतिशत जलाशयों व नहरों द्वारा सिंचित है तथा उनतीस प्रतिशत क्षेत्र नलकूप द्वारा सिंचाई के अंतर्गत आता है।
राज्य शासन द्वारा प्रदेश के लघु सीमांत कृषकों को सिंचाई कूप एवं पंप स्थापना हेतु शाकंभरी योजना प्रारंभ की गई है। इसके अतिरिक्त पूर्व से संचालित लघु सिंचाई नलकूप योजना में देय अनुदान राशि में वृद्धि की गई है। प्रदेश में किसानों को उच्च गुणवत्ता युक्त अधिक उत्पादन देने वाले प्रमाणित बीज पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध कराने हेतु राज्य शासन द्वारा विशेष प्रयास किए जा रहे हैं। प्रमाणित बीज का उपयोग कृषि उत्पादन एवं उत्पादकता वृद्धि का प्रमुख आधार है। प्रश्न तिरपन। बस्तर की लोक संस्कृति में विवाह मांडो मंडप पर मोंगरहन खाम गाड़ने के लिए निम्नलिखित में से किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है? ए महुआ, बी बेल, सी आम, डी सरई, ई इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर ई इनमें से कोई नहीं। प्रश्न चौवन। छत्तीसगढ़ में उद्योगों के स्थानीकरण को सुमेलित कीजिए। A Bharat aluminium company limited, एक सोनाडीह, बी जूट उद्योग, दो Janjgir Champa, C Lafarge cement limited, तीन कोरबा, डी कोसा कपड़ा उद्योग, चार रायगढ़। कूट। विकल्प A Bharat aluminium company limited Korba, jute उद्योग Raigarh, Lafarge cement limited Sonadih, Kosa कपड़ा उद्योग जांजगीर चांपा। विकल्प B Bharat aluminium company limited Sonadih, jute उद्योग Janjgir Champa, Lafarge cement limited Korba, Kosa कपड़ा उद्योग रायगढ़। विकल्प C Bharat aluminium company limited Raigarh, jute उद्योग Korba, Lafarge cement limited Janjgir Champa, Kosa कपड़ा उद्योग सोनाडीह। विकल्प D Bharat aluminium company limited Korba, jute उद्योग Janjgir Champa, Lafarge cement limited Raigarh, Kosa कपड़ा उद्योग सोनाडीह। सही उत्तर विकल्प ए। उत्तर व्याख्या सहित। संयंत्र भारत एल्यूमीनियम लिमिटेड स्थान कोरबा, संयंत्र जूट उद्योग स्थान रायगढ़, संयंत्र लाफार्ज सीमेंट लिमिटेड स्थान सोनाडीह, संयंत्र कोसा कपड़ा उद्योग स्थान जांजगीर चांपा। प्रश्न पचपन। निम्नलिखित में से कहाँ कहाँ फैमिली कोर्ट स्थित है? एक कांकेर, दो बालोद, तीन जांजगीर चांपा, चार कबीरधाम। विकल्प ए एक दो तीन चार, बी दो तीन चार, सी एक तीन चार, डी एक एवं तीन। सही उत्तर ए एक दो तीन चार। प्रश्न छप्पन।
कलचुरीकालीन रतनपुर से शासित होने वाले गढ़ों के निम्नलिखित समूहों में से सही गढ़ों का समूह चुनिए। ए खरीद, लाफा, छुरी, पंडर, भट्टा। बी उपरोड़ा, खल्लारी, नवागढ़, मोहंदी। सी लाफा, नवागढ़, सिमगा, मातिन। डी अकलवाड़ा, तेंगनगढ़, लवन, मारो। सही उत्तर विकल्प ए खरीद, लाफा, छुरी, पंडर, भट्ठा। प्रश्न सत्तावन, क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा जिला कौन सा है? A Korea, B Durg, C Gaurela Pendra Marwahi, D Bemetara. इस प्रश्न का उत्तर विकल्प में नहीं दिया गया है। उत्तर इस प्रकार है। राज्य का क्षेत्रफल एवं जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला गौरेला पेंड्रा मारवाही है, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला सरगुजा है। प्रश्न अट्ठावन, सूची एक में दिए गए मदों को सूची दो की मदों से सुमेलित कीजिए। नीचे दिए गए कूटों का उपयोग करें। सूची एक, ए अड़र बड़र बंधना छोड़, तीन मूड़ छह गोड़। सूची दो ढेंकी। सूची एक अड़गड़ ऊपर बड़गड़ बड़गड़ ऊपर डोर, गाय भैंस ला छोड़ के कोठा ला लेगे चोर। सूची दो गाय का बछड़ा। सूची एक अड़की टीके टिकाई पीला, पर्वत जाके लड़ाई हेला। सूची दो मधुमक्खी का छत्ता। सूची एक अटपटी छेरी के फटफटी कान, ओ छेरी खाए कई गोना धान। सूची दो टंगिया कुल्हाड़ी। कूट ए अड़र बड़र बंधना छोड़, तीन मूड़ छे गोड़। ढेकी। अड़गड़ ऊपर बड़गड़ बड़गड़ ऊपर डोर, गाय भैंसला छोड़ के कोठा ला लेगी चोर। मधुमक्खी का छत्ता। अड़की टीके टिकाई पीला, पर्वत जाके लड़ाई हेला। टंगिया कुल्हाड़ी। अटपटी छेरी के फटफटी कान, ओ छेरी खाए कई गोना धान। गाय और बछड़ा। कूट बी अड़र बड़र बंधना छोड़, तीन मूड़ छे गोड़। गाय और बछड़ा। अड़गड़ ऊपर बड़गड़ बड़गड़ ऊपर डोर, गाय भैंसला छोड़ के कोठा ला लेगे चोर। मधुमक्खी का छत्ता। अड़की तीके टिकाई पीला, पर्वत जाके लड़ाई हेला। टंगिया कुल्हाड़ी। अटपटी छेरी के फटफटी कान, ओ छेरी खाए कई गोना धान। ढेंकी। कूट सी अरड़ बरड़ बंधना छोड़, तीन मूड़ छे गोड़। गाय और बछड़ा। अड़गड़ ऊपर बड़गड़ बड़गड़ ऊपर डोर, गाय भैंसला छोड़ के कोठा ला लेगे चोर। ठेकी। अड़की तीके टिकाई पीला पर्वत जाके लड़ाई हेला। मधुमक्खी का छत्ता। अटपटी छेरी के फटफटी कान, ओ छोरी खाए कई गोना धान। टंगिया कुल्हाड़ी। कूट डी। अड़ड़ बड़ड़ बंधना छोड़, तीन मूढ़ छे गोड़। ढेकी। अड़गड़ ऊपर बड़गड़ बड़गड़ ऊपर डोर, गाय भैंसला छोड़ के कोठा ला लेगे चोर। गाय और बछड़ा। अड़की तीके टिकाई पीला पर्वत जाके लड़ाई हेला। टंगिया कुल्हाड़ी। अटपटी छेरी के फटफटी कान, ओ छेरी खाए कई गोना धान। मधुमक्खी का छत्ता। इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प में नहीं दिया गया है। प्रश्न उनसठ। रोहिणी नैयर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? A Amolkar Sangam, B Dinanath Rajput, C Neel Shankar, D Suryacharan. प्रश्न साठ। 2011 की जनसंख्या के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य के कितने जिलों में अनुसूचित जनजातियों की संख्या 25 प्रतिशत से अधिक है? ए 16, बी 14, सी 17, डी 15। इस प्रश्न का सही उत्तर इन विकल्पों में नहीं दिया गया है। प्रश्न इकसठ। छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन थे? A D N Sahay, B E L S Narasimhan, C K M Seth, D Shekhar Dutt. सही उत्तर ए डी एन सहाय। उत्तर व्याख्या सहित छत्तीसगढ़ के प्रथम राज्यपाल दिनेश नंदन सहाय 2000 से 2003 में थे। राज्य के वर्तमान राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंद हैं। प्रश्न बासठ। छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश नियंत्रक काल में ब्रिटिश प्रशासकों को सेवाकाल के क्रम से सही विकल्प में चुनिए। एक कैप्टन फ्रॉफर्ड, दो मेजर एगेन्यू, तीन मिस्टर सेंडिस, चार कैप्टन एडमंड। विकल्प ए तीन एक चार दो, विकल्प बी एक दो तीन चार, विकल्प सी चार दो तीन एक, विकल्प डी दो चार एक तीन। सही उत्तर विकल्प सी चार दो तीन एक। उत्तर व्याख्या सहित छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश प्रशासक 1818 से 1830 ईस्वी तक छत्तीसगढ़ में कुल छह ब्रिटिश अधीक्षक हुए। कैप्टन एडमंड 1818 ईस्वी, पी एगेन्यू 1818 से 1825 ईस्वी, कैप्टन हंटर 1825 ईस्वी, मिस्टर सेडिस 1825 से 1828, मिस्टर विल्किंसन, मिस्टर क्रॉफर्ड। प्रश्न तिरसठ। आईएसीपी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला आईपीएस कौन है?
A Richa Sharma, B Lalita Meher, C Ankita Sharma, D Bhavna Gupta. सही उत्तर डी भावना गुप्ता। उत्तर व्याख्या सहित छत्तीसगढ़ में पदस्थ महिला आईपीएस अधिकारी भावना गुप्ता को इंटरनेशनल आईएसीपी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। वे अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली प्रदेश की पहली महिला आईपीएस अफसर हैं। उन्हें प्रतिष्ठित 40 अंडर 40 आईएसीपी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जो प्रत्येक वर्ष विश्व भर में पुलिस सेवा में 40 लीडर को दिया जाता है। आईपीएस भावना गुप्ता को यह सम्मान मुख्यमंत्री की बहुप्रतीक्षित हमार लाडली हमर मान अभियान के अंतर्गत हिम्मत कार्यक्रम चलाने के लिए मिला है। सूरजपुर व अंबिकापुर में पद स्थापना के दौरान उन्होंने ये इनिशिएटिव प्रोग्राम चलाया था। प्रश्न चौसठ। छत्तीसगढ़ में बहुमूल्य खनिजों के प्राप्ति स्थलों को सुमेलित कीजिए। ए एलेक्जेंड्राइट एक बीजापुर, बी कोरंडम, दो देवभोग, सी स्वर्ण धातु, तीन मैनपुर, डी हीरा, चार बलौदा बाजार। पृष्ठ संख्या 135। कूट ए एलेक्जेंड्राइट, देवभोग, कोरंडम, बीजापुर, स्वर्ण धातु, बलौदा बाजार, हीरा, मैनपुर। विकल्प बी एलेक्जेंड्राइट, बीजापुर, कोरंडम, देवभोग, स्वर्ण धातु, मैनपुर, हीरा, बलौदा बाजार। विकल्प सी एलेक्जेंड्राइट, बलौदा बाजार, कोरंडम, मैनपुर, स्वर्ण धातु, देवभोग, हीरा, बीजापुर। विकल्प डी एलेक्जेंड्राइट, मैनपुर, कोरंडम, देवभोग, स्वर्ण धातु, बीजापुर, हीरा, बलौदा बाजार। सही उत्तर विकल्प ए बहुमूल्य खनिज एलेक्जेंड्राइट, देवभोग, कोरंडम, बीजापुर, स्वर्ण धातु, बलौदा बाजार, हीरा, मैनपुर। प्रश्न पैंसठ। मुड़िया जनजाति में मृत्यु के अवसर पर बुजुर्गों द्वारा गाए जाने वाला गीत कहलाता है। ए लिंगोपाटा, बी घोटुलपाटा, सी मरमपाटा, डी हुलकी पाटा। सही उत्तर बी घोटुलपाटा। उत्तर व्याख्या सहित। घोटुलपाटा गीत शोक गीत या मरनी गीत को कहा जाता है। बस्तर जिले के गोंड, मुड़िया जनजातियों में घोटुलपाटा गीत गाने की परंपरा प्रचलन में है। ये गीत बुजुर्ग व्यक्तियों द्वारा गाया जाता है। बस्तर में मुख्यतः घोटुलपाटा गीत गाकर आदिवासी क्षेत्रों में परिवार को ढांढस बंधाते हैं।
प्रश्न छियासठ। बिलासपुर हाईकोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? ए डब्ल्यू ए शीशक, B Ramesh Sinha, C A K Patnaik, D A S V Murthy. सही उत्तर ए डब्ल्यू ए शीशक। उत्तर व्याख्या सहित बिलासपुर में छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय की स्थापना 1 नवंबर 2000 को हुई थी। माननीय न्यायमूर्ति श्री डब्ल्यू ए शीशक पहले मुख्य न्यायाधीश थे। प्रश्न सड़सठ। नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर का नाम दिया गया है। अभिकथन ए, घोटुल की उत्पत्ति के जनक लिंगोपेन हैं। कारण आर, लिंगोपेन बस्तर भूमि का खेतिहार देव भी है। कूट ए ए और आर दोनों सही हैं। बी, ए गलत है और आर सही है। सी, ए सही है और आर गलत है। डी, ए और आर दोनों गलत हैं। सही उत्तर विकल्प सी, ए सही है और आर गलत है। उत्तर व्याख्या सहित। घोटुल एक बड़े कुटीर को कहते हैं जिसमें पूरे गांव के बच्चे या किशोर सामूहिक रूप से रहते हैं। ये छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले और महाराष्ट्र व आंध्र प्रदेश के पड़ोसी क्षेत्रों में गोंड के माड़िया उपजाति के ग्रामों में विशेष रूप से मिलते हैं। दूसरे शब्दों में घोटुल जनजातीय गांवों का सामाजिक एवं सांस्कृतिक केंद्र होता है। ये प्रथा लिंगोपेन अर्थात लिंगोदेव ने शुरू की थी। लिंगोदेव को गोंड जनजाति का देवता माना जाता है। लिंगोपेन ने एक अनोखी प्रथा शुरू की। उन्होंने बस्ती के बाहर बांस की कुछ झोपड़ियां बनवाई और बच्चों को वहां पढ़ाना शुरू किया। यही झोपड़ियां बाद में घोटुल के नाम से प्रसिद्ध हुईं। प्रश्न अड़सठ। छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित जिलों को उनकी घोषणा वर्ष के आरोही क्रम में सही अनुक्रम बताइए। A Bilaspur, Surguja, Bastar, Durg. B Surguja, Bastar, Durg, Bilaspur. C Bilaspur, Bastar, Surguja, Durg. D Surguja, Durg, Bastar, Bilaspur. इस प्रश्न का उत्तर विकल्पों में नहीं दिया गया है। प्रश्न उनहत्तर। Software technology parks of India का सेंटर निम्नलिखित में से कहाँ है? A Nawa Raipur, B Bhilai, C Rajnandgaon, D Bilaspur. सही उत्तर बी भिलाई। प्रश्न सत्तर। सिरपुर के पांडुवंशी शासक महाशिवगुप्त बालार्जुन के अभिलेखों में निम्नलिखित कवि अथवा प्रशस्तिकार का नाम नहीं है। A Ishan, B Devdandi, C Sumangal, D Bhaskar. सही उत्तर बी देवदंडी।
प्रश्न इकहत्तर। छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के बारे में निम्नलिखित में क्या सही है? एक, इस पर राज्यपाल की सहमति 24 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को प्राप्त हुई। दो 26 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को मध्य प्रदेश राजपत्र में पहली बार प्रकाशित हुआ। तीन, भारत गणराज्य के चवालीसवें वर्ष में मध्य प्रदेश विधानमंडल द्वारा निम्नलिखित रूप में यह अधिनियमित हो। चार, अध्याय एक प्रारंभिक धारा एक उपधारा दो इसका विस्तार संपूर्ण छत्तीसगढ़ पर है, परंतु इसका विस्तार उन अपवादों एवं उपांतरणों के अध्यधीन रहते हुए, जो कि अध्याय चौदह क में उपबंधित किए गए हैं, अनुसूचित क्षेत्रों पर होगा। ए, एक दो तीन चार, बी दो तीन चार, सी एक तीन चार, डी केवल एक एवं दो। सही उत्तर बी दो तीन चार। उत्तर व्याख्या सहित। छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे को 24 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को राज्यपाल की अनुमति प्राप्त हुई तथा ये 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को मध्य प्रदेश राजपत्र में पहली बार प्रकाशित हुआ। प्रश्न बहत्तर। छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से किस वृक्ष से लाख प्राप्त नहीं होता? ए पलाश, बी कुसुम, सी पारिजात, डी बेर। सही उत्तर सी पारिजात। प्रश्न तिहत्तर। छत्तीसगढ़ ग्राम पंचायत स्थायी समिति के सदस्यों की पदावधि और कामकाज के संचालन की प्रक्रिया नियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। ए स्थायी समिति के सदस्यों की अवधि एक धारा ग्यारह, बी कतिपय मामलों का विनिश्चय दो धारा पंद्रह, सी गणपूर्ति तीन धारा चार, डी निरसन चार धारा नौ। कूट। ए स्थायी समिति के सदस्यों की अवधि धारा ग्यारह, कतिपय मामलों का विनिश्चय धारा पंद्रह, गणपूर्ति धारा चार, निरसन धारा नौ। कूट बी स्थायी समिति के सदस्यों की अवधि धारा पंद्रह, कतिपय मामलों का विनिश्चय धारा ग्यारह, गणपूर्ति धारा नौ, निरसन धारा चार। विकल्प सी स्थायी समिति के सदस्यों की अवधि धारा चार, कतिपय मामलों का विनिश्चय धारा ग्यारह, गणपूर्ति धारा नौ, निरसन धारा पंद्रह। कूट डी स्थायी समिति के सदस्यों की अवधि धारा नौ, कतिपय मामलों का विनिश्चय धारा चार, गणपूर्ति धारा ग्यारह, निरसन धारा पंद्रह। सही उत्तर कूट सी, उत्तर व्याख्या सहित। स्थायी समिति के सदस्यों की अवधि धारा चार, कतिपय मामलों का विनिश्चय धारा ग्यारह, गणपूर्ति धारा नौ, निरसन धारा पंद्रह। प्रश्न चौहत्तर। बाबू रेवाराम के अनुसार रायपुर के निम्नलिखित कलचूरी शासकों का उनके शासनकाल के क्रम के सही विकल्प का चयन करें। एक, चामुंड सिंह देव, दो, सोमदत्त, तीन, जैत सिंह देव, चार, मान सिंह देव। ए, एक, दो, तीन, चार, बी, चार, एक, तीन, दो, सी, चार, तीन, दो, एक, डी, एक, तीन, चार, दो। सही उत्तर विकल्प बी, चार, एक, तीन, दो। उत्तर व्याख्या सहित। शासक मानसिंह देव, शासनकाल चौदह ईस्वी से 1478 तक। शासक चामुंडा सिंह देव, शासनकाल 1528 ईस्वी से पंद्रह तक। शासक जैत सिंह देव, शासनकाल 1604 ईस्वी से 1615 तक। शासक सोमदत्त देव, शासनकाल 1650 ईस्वी से सोलह तक। प्रश्न पिछहत्तर। छत्तीसगढ़ राज्य कितने राज्यों को छूता है? ए पाँच, बी छः, सी सात, डी आठ। सही उत्तर सी सात। उत्तर व्याख्या सहित। छत्तीसगढ़ राज्य की सीमा सात राज्यों, छत्तीसगढ़ राज्य की सीमाएँ सात राज्यों अर्थात मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ओडिशा, झारखंड और उत्तर प्रदेश को स्पर्श करती हैं। नोट, यद्यपि इस प्रश्न का उत्तर आयोग द्वारा विकल्प बी छह दिया गया है, जो त्रुटिपूर्ण है। प्रश्न छिहत्तर। कप्पल पंडुम किस जनजाति की स्त्रियाँ मनाती हैं? ए, डोरला या दोरला, बी, भतरा, सी, हलबा, डी, मुरिया। सही उत्तर ए, डोरला। उत्तर व्याख्या सहित छत्तीसगढ़ में डोरला जनजातियों के द्वारा पर्याप्त वर्षा प्राप्ति के लिए मेंढकों के विवाह का जश्न मनाने की परंपरा है। मेंढक विवाह की इस परंपरा को कप्पल पंडुम के रूप में जाना जाता है। प्रश्न सतहत्तर। छत्तीसगढ़ के प्रथम उप मुख्यमंत्री कौन हैं? A Arun Sao, B Mohan Markam, C T S Singhdeo, D Vijay Sharma. सही उत्तर सी टी एस सिंहदेव। प्रश्न अठहत्तर। बस्तर के कृषि पर आधारित लोकोत्सव को कृषि कार्य से सुमेलित कीजिए। ए कार्यपंडुम, एक कटाई परब, बी बोटीगटी पंडुम, दो बियासी परब, सी पोचिग पंडुम, तीन वृक्ष काटने व जलाने का परब, डी तोरम पंडुम, चार बीज बोने का परब। कूट ए।
कार्य पंडुम वृक्ष काटने व जलाने का परब। बोटीगटी पंडुम बीज बोने का परब। पोचिक पंडुम बियासी परब। तोरम पंडुम कटाई परब। बी कार्य पंडुम कटाई परब। बोटीगटी पंडुम बियासी परब। पोचिग पंडुम वृक्ष काटने व जलाने का परब। तोरम पंडुम बीज बोने का परब। सी कार्य पंडुम बीज बोने का परब। बोटीगटी पंडुम वृक्ष काटने व जलाने का परब। पोचिग पंडुम बियासी परब। तोरम पंडुम कटाई परब। डी कार्य पंडुम बियासी परब। बोटीगटी पंडुम बीज बोने का परब। पोचिक पंडुम वृक्ष काटने व जलाने का परब। तोरम पंडुम कटाई परब। सही उत्तर विकल्प ए। सही सुमेलन इस प्रकार है। कृषि पर आधारित लोकोत्सव, कार्य पंडुम संबंधित कार्य, वृक्ष काटने व जलाने का परब, बोटीगटी पंडुम बीज बोने का परब, पोचिक पंडुम बियासी परब, तोरम पंडुम कटाई परब। प्रश्न उनासी, छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार प्रत्येक पंचायत एक निधि स्थापित करेगी, जो पंचायत निधि कहलाएगी और पंचायत द्वारा प्राप्त समस्त राशियाँ उक्त निधि का भाग होंगी। कथित है ए धारा बासठ में, बी धारा तिरसठ में, सी धारा पैंसठ में, डी धारा छियासठ में। सही उत्तर विकल्प डी धारा छियासठ में। उत्तर व्याख्या सहित छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के धारा छियासठ में पंचायत निधि का प्रावधान किया गया है। इसमें अधिकथित है कि प्रत्येक पंचायत एक निधि स्थापित करेगी जो पंचायत निधि कहलाएगी और पंचायत द्वारा प्राप्त समस्त राशियाँ उक्त निधि का भाग होंगी। प्रश्न 80 कुछ अनुसूचित जनजातियों को पीवीटीजी के रूप में वर्गीकृत करने का आधार क्या है? एक जाति, दो घटती जनसंख्या या स्टैटिक जनसंख्या, तीन साक्षरता का निम्न स्तर, चार लिंग अनुपात। कूट ए एक एवं दो सही है, कूट बी तीन एवं चार सही है, कूट सी एक एवं चार सही है, कूट डी दो एवं तीन सही है। सही उत्तर कूट डी दो एवं तीन सही है। पृष्ठ संख्या 136। उत्तर व्याख्या सहित आदिवासी समूहों में पीवीटीजी विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह सबसे अधिक कमजोर व संवेदनशील है।
वर्ष 1975 में भारत सरकार ने सबसे कमजोर जनजातीय समूहों को पीवीटीजीज नामक एक अलग श्रेणी के रूप में पहचानने की पहल की थी। गृह मंत्रालय ने देश के 18 राज्यों तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह संघ राज्य क्षेत्र के 75 जनजातीय समूहों को विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों पीवीटीजी के रूप में वर्गीकृत किया है। ये उन आदिवासी समूहों को संदर्भित करता है जो निम्नलिखित कारकों के कारण विलुप्ति की कगार पर हैं। भौगोलिक अलगाव, साक्षरता का निम्न स्तर, प्रौद्योगिकी का पूर्व कृषि स्तर, घटती जनसंख्या। प्रश्न इक्यासी। गढ़वा बाजा के प्रमुख वाद्य यंत्रों के नाम हैं ए झांझ, बी नगाड़ा, सी मोहरी, डी बांसुरी। कूट ए ए बी एवं डी। कूट बी बी सी एवं डी। कूट सी, ए सी एवं डी। कूट डी, ए बी एवं सी। सही उत्तर विकल्प डी, ए बी और सी। प्रश्न बयासी, रतनपुर के मराठा शासक अपने प्रशासनिक दस्तावेजों में निम्नलिखित भाषा का प्रयोग करते थे। A Marathi, B Modi, C Urdu, D ये सभी। सही उत्तर ए मराठी। प्रश्न तिरासी, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-2023 के अनुसार प्रदेश का वन क्षेत्रफल है ए साठ हजार अड़तीस वर्ग किलोमीटर, बी उनसठ हजार सात सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर, सी उनसठ हजार सात सौ दो वर्ग किलोमीटर, डी सत्तावन हजार नौ सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर। सही उत्तर बी उनसठ हजार सात सौ बहत्तर। उत्तर व्याख्या सहित छत्तीसगढ़ राज्य का भौगोलिक क्षेत्रफल एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर है, जो कि देश के क्षेत्रफल का चार दशमलव एक प्रतिशत है। प्रदेश का वन क्षेत्रफल लगभग उनसठ हजार सात सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर है, जो कि प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्रफल का चवालीस दशमलव दो प्रतिशत है। प्रश्न चौरासी, बस्तर के काकतीय वंश के संस्थापक कौन थे? A Bhairavdev, B Jaisingh Dev, C Annam Dev, D Pravir Chandra Bhanjdev. उत्तर व्याख्या सहित बस्तर में काकतीय वंश के संस्थापक एवं प्रथम शासक अन्नम देव थे। इनके शासनकाल के दौरान दंतेवाड़ा में तराला ग्राम में डंकनी शंखनी नदी के तट पर दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण हुआ। प्रश्न पिचासी, छत्तीसगढ़ नगर पालिका अधिनियम 1961 की धारा तीन में क्या परिभाषित है? एक निर्धारण सूची, दो तुलन पत्र, तीन कलेक्टर, चार कॉलोनाइजेशन। विकल्प ए एक दो तीन चार, विकल्प बी एक दो चार, विकल्प सी एक तीन चार, विकल्प डी दो तीन चार। सही उत्तर विकल्प ए एक दो तीन चार। प्रश्न छियासी, जनांकिकीय लाभांश की स्थिति में छत्तीसगढ़ में किस आयु वर्ग की बहुलता है? ए शून्य से चौदह वर्ष, बी पंद्रह से चौंसठ वर्ष, सी चौंसठ वर्ष से अधिक, डी सौ वर्ष से अधिक। सही उत्तर बी पंद्रह से चौंसठ वर्ष। प्रश्न सतासी। छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के बारे में निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। ए ग्राम के संबंध में अधिसूचना एक धारा दो, बी परिभाषाएँ दो धारा तीन, सी जनपद पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन तीन धारा इक्कीस, डी सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव चार धारा पच्चीस। कूट ए ग्राम के संबंध में अधिसूचना धारा दो, परिभाषाएँ धारा तीन, जनपद पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन धारा इक्कीस, सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव धारा पच्चीस। कूट बी ग्राम के संबंध में अधिसूचना धारा तीन, परिभाषाएँ धारा दो, जनपद पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन धारा पच्चीस, सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव धारा इक्कीस। कूट सी ग्राम के संबंध में अधिसूचना धारा तीन, परिभाषाएँ धारा इक्कीस, जनपद पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के निर्वाचन धारा दो, सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव धारा पच्चीस। कूट डी ग्राम के संबंध में अधिसूचना धारा पच्चीस, परिभाषाएँ धारा इक्कीस, जनपद पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन धारा तीन, सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव धारा दो। सही उत्तर कूट बी। सही सुमेलन इस प्रकार है। ग्राम के संबंध में अधिसूचना धारा तीन, परिभाषाएँ धारा दो, जनपद पंचायत के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन धारा पच्चीस, सरपंच और उपसरपंच के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव धारा इक्कीस। प्रश्न अट्ठासी। छत्तीसगढ़ में भूतापीय ऊर्जा संयंत्र किस जिले में प्रस्तावित है? A Korba, B Balrampur, C Durg, D Kanker. सही उत्तर बी बलरामपुर। उत्तर व्याख्या सहित। छत्तीसगढ़ सरकार ने राज्य के नवगठित बलरामपुर जिले में देश का पहला भूतापीय विद्युत संयंत्र स्थापित करने का निर्णय लिया है। ये संयंत्र गर्म पानी से तैयार भूतापीय ऊर्जा से संचालित होगा। ये छत्तीसगढ़ के सरगुजा क्षेत्र में बलरामपुर जिले के तातापानी में स्थापित किया जाएगा। इस संबंध में national thermal power corporation NTPC और छत्तीसगढ़ अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी क्रेडा के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए।
प्रश्न नवासी, निम्नलिखित में से किसे हल्बी का प्रथम साहित्यकार माना जाता है? A Lala Jagdalpuri, B Thakur Puran Singh, C Babu Rewaram, D Hari Singh Thakur. सही उत्तर बी ठाकुर पूरन सिंह। उत्तर व्याख्या सहित ठाकुर पूरन सिंह को बस्तर की हल्बी लोक भाषा में लिखित साहित्य की रचना करने वाले प्रथम साहित्यकार होने का श्रेय जाता है। ठाकुर पूरन सिंह ने भारत माता चौकहनी, छेरता, तारागीत शीर्षक पुस्तकों की रचना की। 1937 में उन्होंने राजकीय व प्रशासनिक अमले को हल्बी सिखाने हेतु हल्बी भाषा बोध का भी लेखन किया। उन्हीं की सहायता से मेजर वेट्टी ने ए हल्बी ग्रामर की रचना की थी। प्रश्न नब्बे, निम्नलिखित में से कौन सी अक्षांश रेखा छत्तीसगढ़ से गुजरती है? ए शून्य डिग्री अक्षांश, बी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, सी साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, डी साढ़े सड़सठ डिग्री उत्तरी अक्षांश। सही उत्तर बी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। प्रश्न इक्यानवे, छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार ग्राम पंचायत के कृत्य के बारे में क्या सही है? एक, ये धारा उनचास में वर्णित है। दो, धारा उनचास में तीस उपधाराएं हैं। तीन, मांस के विक्रय तथा परीक्षण का विनियमन। चार, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत उचित मूल्य की दुकानों की स्थापना, संचालन, देखरेख एवं निगरानी करना। ए एक दो तीन चार, बी एक दो चार, सी दो तीन चार, डी एक व चार। सही उत्तर ए एक दो तीन चार। छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अध्याय छह की धारा उनचास में ग्राम पंचायत के कृत्यों का उल्लेख किया गया है। इस धारा में तीस उपधाराएं वर्णित हैं। धारा उनचास की उपधारा चौदह में मांस के विक्रय तथा परीक्षण का विनियमन तथा इसकी उपधारा तीस में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत उचित मूल्य की दुकान की स्थापना, संचालन, देखरेख एवं निगरानी करने से संबंधित कृत्य उल्लेखित हैं। प्रश्न बयानवे, आदिवासी संगीत नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? A doctor Hiralal Shukla, B Shiv Kumar Pandey, C Shrimati Tara Shukla, D Verrier Elwin. सही उत्तर ए डॉक्टर हीरालाल शुक्ल। प्रश्न तिरानवे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? एक, छत्तीसगढ़ में जवाफूल एवं मोतीचूर धान की सुगंधित किस्में हैं।
दो, रेनफेड एरिया डेवलपमेंट का उद्देश्य वर्षा आधारित क्षेत्रों के एकीकृत फसल पद्धति के माध्यम से कृषि को उत्पादक या वर्धक एवं टिकाऊ बनाना है। तीन, काली कमोद एवं लोकटी मांझी दलहन तिलहन फसलें हैं। ए, केवल तीन, बी, दो एवं तीन, सी, एक एवं तीन, डी, केवल एक। सही उत्तर ए, केवल तीन। उत्तर व्याख्या सहित। छत्तीसगढ़ में जवाफूल एवं मोतीचूर धान की सुगंधित किस्में हैं। रेनफेड एरिया डेवलपमेंट का उद्देश्य टिकाऊ खेती प्रणाली, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर फार्मिंग आधारित दृष्टिकोण अपनाकर एक स्थायी तरीके से वर्षा आधारित क्षेत्रों की कृषि उत्पादकता और उत्पादन में वृद्धि करना, विविध और समग्र खेती प्रणाली के माध्यम से सूखा, बाढ़ या असमान वर्षा वितरण परिस्थिति के कारण से फसल की विफलता के प्रभाव को कम करना, कृषि की उन्नत तकनीकों और खेती के तरीकों के माध्यम से निरंतर रोजगार के अवसरों का निर्माण करना है। काली कमोद तथा लोकती माछी सुगंधित धान की किस्में हैं। विशेष, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग ने विकल्प डी को सही उत्तर माना है, जबकि इसका सही उत्तर विकल्प ए होगा। प्रश्न चौरानवे, छत्तीसगढ़ में रघुजी तृतीय के शासनकाल के समय निम्नलिखित घटना नहीं हुई थी। सती प्रथा उन्मूलन, बी धमधा के गोंड राजा का विद्रोह, सी नरबलि पर रोक, डी ब्रिटिश यात्री जॉर्ज फॉरेस्टर का छत्तीसगढ़ आगमन। सही उत्तर विकल्प डी, ब्रिटिश यात्री जॉर्ज फॉरेस्टर का छत्तीसगढ़ आगमन। उत्तर व्याख्या सहित। यूरोपीय यात्री फॉरेस्टर ने 1790 में छत्तीसगढ़ का दौरा किया, जबकि छत्तीसगढ़ में रघुजी तृतीय का शासनकाल 1830 से अठारह तक था। अठारह ईस्वी में रघुजी तृतीय की मृत्यु के पश्चात उसकी कोई संतान उत्तराधिकारी न होने के कारण अठारह ईस्वी में डलहौजी ने हड़प नीति के द्वारा मराठा शासन का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में कर लिया। रघुजी तृतीय के शासनकाल की प्रमुख घटनाएं धमधा क्षेत्र के विद्रोह को शांत करना, मराठी तथा हिंदुस्तानी को राजभाषा का दर्जा, मुल्तानी ठगों का दमन, नरबली प्रथा का अंत, सती प्रथा का अंत। प्रश्न पचानवे, छत्तीसगढ़ में रोका छेका अभियान 2023 शुरू किया गया। ए पाँच जून, बी पाँच जुलाई, सी छः जून, डी छः जुलाई। सही उत्तर डी छः जुलाई। उत्तर व्याख्या सहित। छत्तीसगढ़ राज्य में खरीफ फसल बुआई कार्य के पूर्व खुले में चराई कर रहे पशुओं के नियंत्रण के लिए रोका छेका प्रथा प्रचलित है, जिसमें फ़सल बुआई को बढ़ावा देने तथा पशुओं के चरने से फ़सल को होने वाली हानि से बचाने के लिए पशुपालक तथा ग्रामवासियों द्वारा पशुओं को बांधकर रखने, पहटिया चरवाहा की व्यवस्था इत्यादि कार्य किया जाता है। राज्य में खुले में चराई कर रहे पशुओं के नियंत्रण और उनसे खरीफ फ़सलों की सुरक्षा के लिए 6 जुलाई 2023 से रोका छेका अभियान की शुरुआत की गई थी। प्रश्न छियानवे। सूची एक में मदों को सूची दो की मदों के साथ सुमेलित करें, नीचे दिए गए कूटों का उपयोग करें। सूची एक तत्वाद्य यंत्र, सूची दो चिटकुल, सूची एक वितत वाद्य यंत्र, सूची दो करनाल, सूची एक घन वाद्य यंत्र, सूची दो तासा, सूची एक सुशिर वाद्य यंत्र, सूची दो धनकुल। कूट ए तत्वाद्य यंत्र धनकुल, वितत वाद्य यंत्र चिटकुल, घन वाद्य यंत्र करनाल, सुशीर वाद्य यंत्र तासा। कूट बी तत्वाद्य यंत्र धनकुल, वितत वाद्य यंत्र तासा, घन वाद्य यंत्र चिटकुल, सुशीर वाद्य यंत्र करनाल। कूट सी तत्वाद्य यंत्र धनकुल, वितत वाद्य यंत्र करनाल, घन वाद्य यंत्र चिटकुल, सुशीर वाद्य यंत्र तासा। कूट डी तत्वाद्य यंत्र करनाल, वितत वाद्य यंत्र धनकुल, घन वाद्य यंत्र तासा, सुशीर वाद्य यंत्र चिटकुल। सही उत्तर कूट बी। प्रश्न सत्तानवे। सूची एक में दिए आभूषणों को सूची दो के मदों से सुमेलित कीजिए। कूट का प्रयोग करें। सूची एक सूतिया, सूची दो कलाई, सूची एक खोचनी, सूची दो बाल, सूची एक ऐठी, सूची दो कान, सूची एक लुरकी, सूची दो गला। कूट ए सूतिया गला, खोचनी बाल, ऐठी कलाई, लुरकी कान। कूट बी सूतिया गला, खोचनी कलाई, ऐठी बाल, लुरकी कान। कूट सी सूतिया गला, खोचनी कान, ऐठी बाल, लुरकी कलाई। कूट डी सूतिया गला, खोचनी कलाई, ऐठी कान, लुरकी बाल। सही उत्तर विकल्प ए। सही सुमेलन इस प्रकार है। सुता सुर्रा सुतिया चांदी के पतले पाइप के समान संरचना का बना होता है, इसे गले में पहना जाता है। लुरकी कान के झूल से थोड़ा ऊपर पहने जाने वाले आभूषण को लुरकी कहा जाता है, ये सोने का बना होता है। ऐठी ये महिलाओं की कलाई में पहने जाने वाला चांदी का आभूषण होता है, ये चूड़ी के शुरू में पहना जाता है। खोचनी बालों में धारण किए जाने वाला आभूषण। प्रश्न अट्ठानवे।
गोदावरी सबरी नदियों का जलग्रहण क्षेत्र छत्तीसगढ़ के किस भौतिक विभाग में स्थित है? ए महानदी का मैदान, बी जशपुर सामरी पाट, सी बघेलखंड पठार का पूर्वी भाग, डी दंडकारण्य। सही उत्तर डी दंडकारण्य। प्रश्न निन्यानवे, निम्नलिखित में से किस ज़िले में लिंगानुपात में महिलाओं की संख्या सर्वाधिक है? A Kanker, B Kondagaon, C Koriya, D Korba. सही उत्तर बी कोंडागांव। उत्तर व्याख्या सहित जिला कांकेर लिंगानुपात 1006, जिला कोंडागांव लिंगानुपात 1033, जिला कोरिया लिंगानुपात नौ सौ अड़सठ, जिला कोरबा लिंगानुपात नौ सौ उनहत्तर। विशेष आयोग ने विकल्प ए को सही उत्तर के रूप में माना है जो त्रुटिपूर्ण है। पृष्ठ संख्या एक सौ सैंतीस। प्रश्न सौ। प्रतिवर्ष किस तिथि को छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस मनाते हैं? ए एक नवंबर, बी चौदह नवंबर, सी सत्ताईस नवंबर, डी अट्ठाईस नवंबर। सही उत्तर डी अट्ठाईस नवंबर। उत्तर व्याख्या सहित छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस 28 नवंबर को मनाया जाता है। उल्लेखनीय है कि 28 नवंबर 2007 को विधानसभा में छत्तीसगढ़ी को राजभाषा का दर्जा देने संबंधी विधेयक पारित किया गया था। 28 नवंबर की स्मृति को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। पृष्ठ संख्या 138। पृष्ठ 138 पर उत्तर सहित व्याख्या दी गई है। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस पर भी उत्तर सहित व्याख्या दी गई है। पृष्ठ संख्या 140। पृष्ठ संख्या 140 पर प्रश्नों के उत्तर व्याख्या सहित दिए गए हैं। पृष्ठ संख्या 141। पृष्ठ 141 पर प्रश्नों के उत्तर व्याख्या सहित दिए गए हैं। पृष्ठ संख्या 142। पृष्ठ संख्या 142 पर भी प्रश्नों के उत्तर व्याख्या सहित दिए गए हैं। पृष्ठ संख्या 143।